हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. यदि अभी तक आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। आ, आपका ये सपोर्ट हमारे लिए एक मोटिवेशन है और इस मोटिवेशन से हमें अपना काम करने में काफ़ी मदद मिलती है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम बात करेंगे कि difference in anxiety and depression, मतलब क्या बेसिक डिफरेंस है एंजाइटी में और डिप्रेशन में, और डिप्रेशन एंजाइटी के पीछे क्या रूट कॉज है, कैसे हम उसको समझ सकते हैं और कैसे हम एंजाइटी से खुद डील कर सकते हैं, डिप्रेशन से डील कर सकते हैं। बेसिक यदि बात देखी जाए तो हर इंसान को कभी ना कभी एंजाइटी और कभी ना कभी डिप्रेशन ज़रूर होता है, लेकिन एंजाइटी या डिप्रेशन टेम्परेरी है, यानी कि आपको हफ्ते में एक दो बार थोड़ा बहुत फ्रैक्शन है, मतलब पाँच दस मिनट के लिए आप डिप्रेसिव फील करते हैं या फिर आ, ये ओकेजनली होता है due to the condition, social condition, family condition, financial कोई रीज़न हो सकता है, या फिर आपका स्वास्थ्य भी उसके पीछे कुछ कारण हो सकता है। तो बहुत ही कॉमन है और बहुत ही नॉर्मल है। डिप्रेशन के साथ साथ देखा ये जाता है कि कुछ लोगों को कभी डिप्रेशन हो जाता है और कभी बहुत ज़्यादा वो एंजाइटी फील करते हैं। तो इसको समझने की ज़रूरत है कि एंजाइटी क्या है और डिप्रेशन क्या है। यदि बेसिक बात समझी जाए और आपको मैं एक सिंपल टर्म्स में यदि बताऊं तो जब हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं, यानी कि हमारी सोचने की जो फ्रीक्वेंसी है जब वो बढ़ जाती है, सपोज़ एग्जांपल के लिए सोचिए कि एक नॉर्मल कंडीशन ये है कि एक मिनट में आपको फोर फाइव थॉट आते हैं। यदि एक मिनट के अंदर आपको दस थॉट आ जाएं या फिर आपको बहुत जल्दी जल्दी थॉट आए, यानी एक थॉट आए उसको आप पूरा ना कर पाएँ, आप उसको रेस्पॉन्ड ना कर पाएँ और दूसरा थॉट आपको इमीडिएटली टैपर कर ले और आप एंजाइटी मतलब एग्रेशन फील करें या फिर आप उसमें एक डिस्टर्बेंस देखें, तो फिर ये एंजाइटी है। डिप्रेशन में क्या होता है कि हम बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोचते हैं, हम बहुत ज़्यादा एक चीज़ के पीछे ऑब्सेसिव हो जाते हैं और रिपीटेडली हम एक फियर में रहते हैं। डिप्रेशन और एंजाइटी एक फियर का भी मसला है कि बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि वो एक थॉट को लेके, एक चिंता को लेके बने रहते हैं, मतलब वो कोई इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं इधर उधर से और उस इन्फॉर्मेशन को आधार मान के उनका fear day by day day by day बढ़ता रहता है और उसका रिजल्ट होता है कि वो डिप्रेशन में गिर जाते हैं या फिर एक कंटिन्यूसली एंजाइटी बनी रहती है।
तो डिप्रेशन और एंजाइटी को डील करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप अपने को सबसे पहले नॉर्मल इंसान मानें। और डिप्रेशन और एंजाइटी कोई बीमारी नहीं है, एक स्टेट है। लेकिन यदि ये स्टेट, यदि ये कंडीशन लगातार लंबे समय तक बनी रहे तो फिर ये एक बीमारी है, या फिर वो बहुत जल्दी जल्दी रिपीट हो और वो आपको शारीरिक लेवल पे, मानसिक लेवल पे और सोसाइटी के साथ कनेक्ट करने में यदि प्रॉब्लम आपको आ रही है तो फिर ये एक बीमारी है। फिर आपको अपने सिम्टम्स को आ, समझना होगा, आपको फिजिशियन से फिर डिस्कस करना होगा। लेकिन यदि हमें आ, ये आ, मतलब कुछ कंडीशनल हो रही है, कभी-कभी हो रही है, तो फिर ये नॉर्मली ठीक भी हो जाएगी। इससे ज़्यादा परेशान होने की, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब जो डिप्रेशन और एंजाइटी का एक रूट कॉज है वो एक इंसान की अपनी एक नेचर भी है, इंसान का अपना एक जेनेटिक रीज़न भी है। यदि आपका नेचर उस तरह का है, कोई जेनेटिक रीज़न आपके साथ है, कोई हेल्थ कंडीशन उस तरह की आपके साथ जुड़ी हुई है, या फिर समाज के लेवल पे, या फिर फाइनेंस के लेवल पे, या फिर पर्सनल लेवल पे आप कुछ ट्रिगर है, आपको कुछ प्रॉब्लम है, कुछ कन्फ्लिक्ट है, तो आप उसको सुलझाइए, उसको सॉल्व करिए और आगे मूव करिए। अब एंजाइटी या फिर डिप्रेशन यदि किसी को है तो सबसे पहले आप उसको क्लियरली समझने की कोशिश करिए। यदि एंजाइटी आपको है तो आप मेडिटेशन करिए, आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज करिए, आप आराम से वॉकिंग करिए, ये आपको हेल्प करेगा। लेकिन यदि आपको डिप्रेशन है तो फिर आप एक्टिव स्पोर्ट्स की तरफ जाइए, यानी कि डिप्रेशन वाले लोगों की एक्सरसाइज अलग है और एंजाइटी वालों की अलग है। डिप्रेशन वाले जो लोग हैं उन्हें एक्टिव स्पोर्ट्स की तरफ जाना चाहिए, क्राउड की तरफ जाना चाहिए, जहां बहुत सारे लोग हों, जहां पे बहुत सारी गैदरिंग हो, लोगों से बात करनी चाहिए। और outdoor game is directly helpful, वो डिप्रेशन से बाहर आने में काफ़ी हद तक मदद करते हैं। आपको एक्टिव स्पोर्ट्स के साथ साथ रनिंग करना चाहिए, स्ट्रेचिंग करना चाहिए, एरोबिक्स करना चाहिए, और फिर आपको म्यूजिक का सहारा लेना चाहिए, ड्राफ्टिंग करनी चाहिए, नई बुक्स पढ़नी चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि एक डिसिप्लिन आपको बनाना है, एक डिसिप्लिन के साथ आपको डे टू डे लाइफ में आगे बढ़ना है। यदि डिसिप्लिन से आप सब कुछ करते हैं, डिसिप्लिन से आप उठते हैं, आपका टाइम फिक्स होना चाहिए हर चीज़ का, वर्किंग टाइम है, आपका मॉर्निंग टाइम है, इवनिंग टाइम है, आपका अपनी एक्सरसाइज का टाइम, आपको अपने आप को एंटरटेन करने का टाइम, प्लस आपको सोने का टाइम, ये सब कुछ आप फिक्स करें। और कुछ नहीं करना है आपको, केवल अपनी एनर्जी को अपने टाइम टेबल को फॉलो करने में लगाना है। यदि आप पंद्रह दिन वो पंद्रह दिन भी आप वो टाइम टेबल फॉलो कर पाए तो आप डेफिनेटली एंजाइटी डिप्रेशन से बाहर आएंगे और आप बेटर फील करेंगे। लेकिन यदि आपको नॉर्मली अपने ब्रेन को, बॉडी को रेगुलेट करना है और कनेक्ट करना है तो आपको डिसिप्लिन होना होगा और कंटिन्यूसली एक डिसिप्लिन में डेली बेसिस ये सब कुछ करना होगा। यदि आप अपने बॉडी को रेगुलेट कर पाए, आप कनेक्ट कर पाए, तो डिप्रेशन एंजाइटी से आप अपने को बाहर पाएंगे और ठीक भी हो जाएंगे। ज़रूरत इस बात की है कि डिप्रेशन में और एंजाइटी में जो हमारे ब्रेन के अंदर जो हमारे केमिकल का और हमारे न्यूरॉन्स और टिश्यू का जो एक कोऑर्डिनेशन है वो बिगड़ जाता है। उस कोऑर्डिनेशन को ठीक करना है। उसको ठीक करने के लिए अच्छी नींद plus meditation plus outdoor game will helpful. उसके बाद आता है कि हमारा ब्रेन और बॉडी के साथ जो कनेक्शन है वो भी कोलैप्स कर जाता है, यानी शारीरिक मानसिक लेवल पे जो एक कनेक्शन है, एक कोऑर्डिनेशन है, हमें उसको भी दोबारा से रीस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है। यदि वो कनेक्शन री-एस्टेब्लिश हो गया तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। Thank you very much and take care yourself.